Hello friends, welcome back to GK Prince Academy. तो हम लोग डिस्कस करेंगे इस वीडियो में प्रैक्टिस सेट को, जो कि होगा यूथ कंपटीशन बुक के allahabad high court के Group C और ग्रुप D का जो पेपर होने वाला है सत्रह और अट्ठारह को, वो पेपर उसका हम प्रैक्टिस बुक लगाएंगे। ठीक है, इसका सॉल्व पेपर जो है हो चुका है, पूरा कंप्लीट करा दिया है। तो आप लोग चैनल पेज पर जाइए, आप लोग वहाँ पर जो उसका मिल जाएगा। ठीक है, आज की इस वीडियो में होगा प्रैक्टिस सेट इसमें, और प्रैक्टिस सेट में केवल इस बुक में तीन प्रैक्टिस सेट दिया गया है। आज इसको हम देखेंगे जीएस और हिंदी का। इसके आने वाले दो दिन में हम दोनों प्रैक्टिस सेट और सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर अभी नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। ठीक है, पहला क्वेश्चन अगर हम देखें तो सामान्य अध्ययन से होगा, निम्न में से किसने हजरत आला की उपाधि धारण की है? इसमें से शेर शाह सूरी, सिकंदर लोदी, इस्लाम शाह सूरी, बहलोल लोदी। ठीक है, इसका राइट आंसर बताना है क्या हो जाएगा। तो इसके राइट आंसर की बात करेंगे तो हजरत हाला की, हजरत आला की उपाधि जो है ये शेर शाह सूरी के द्वारा जो है धारण किया गया था। आंसर ए पार्ट इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, जब पंद्रह सौ उनतीस में बंगाल का शासक नुसरत शाह को पराजित किया था शेर खां ने, यानी शेर शाह सूरी का पहले नाम शेर खां था, तो तब इन्होंने जो है हजरत आला की उपाधि धारण की थी। ठीक है, पंद्रह सौ उनतीस में। इसके बाद पंद्रह सौ उनतालीस में चौसा का युद्ध हुआ था। ठीक है, पंद्रह सौ उनतालीस में चौसा का युद्ध हुआ था, जिसमें इसने हुमायूं को पराजित किया था। ठीक है, हुमायूं हुमायूं जो था वो बाबर का लड़का था और हुमायूं को पराजित किया था। बाबर ने मुगल वंश की स्थापना की थी, तो हुमायूं को पराजित करने वाला शेरशाह सूरी था। और कब पराजित किया था? चौसा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ उनतालीस में उसमें। ठीक है, और पहले शेर खां नाम था, फिर जब हुमायूं को पराजित किया तब नाम हो गया शेर शाह। ठीक है, बाद में जब हुमायूं को पराजित करके इसका नाम क्या हो जाएगा, उपाधि धारण की शेर शाह की। तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हुमायूं का मकबरा बनवाया गया था किसके आ, किसने बनवाया हुमायूं का मकबरा? तो हुमायूं का मकबरा जो है हाजी बेगम के द्वारा बनवाया गया था। आंसर इसका D पार्ट हो जाएगा। हाजी बेगम की बात करें तो इनका जो है, इनकी पत्नी है, हुमायूं की पत्नी है। ये कौन है? ये पत्नी है। और इन्होंने जो है, इनका रियल नाम था हमीदा बानो बेगम। इन्होंने अपने पति का मकबरा का निर्माण जो है कहाँ पर कराया है? दिल्ली। ठीक है, दिल्ली के दीन पनाह में पंद्रह सौ चौंसठ में करवाया था, याद रखिएगा। ठीक है, और इस मकबरे का नक्शा जो है मीरक मिर्जा गियास ने तैयार किया था। और ये जो है जो मकबरा है ये सफ़ेद संगमरमर से बना हुआ भारत का प्रथम गुंबद वाला मकबरा है, तो याद रखिएगा ये चीज़ें। अगला प्रश्न देखते हैं, टोडरमल बंदोबस्त संबंधित थी, किससे संबंधित थी? इसका आंसर क्या होगा?
टोडरमल बंदोबस्त की अगर हम बात करेंगे तो ये भू राजस्व से संबंधित था, आंसर सी पार्ट इसका राइट हो जाएगा। अब इसमें अगर हम बात करें तो टोडरमल ने ही भू राजस्व के क्षेत्र में ख्याति प्राप्त की थी और अकबर ने जो है अपने शासन के चौबीसवें वर्ष जब 1580 वर्ष था, ठीक है, तो उसमें जो है आईने दहसाला जो है नामक एक, एक नई कर प्रणाली को शुरुआत करके जो है मुगल कालीन जो व्यवस्था थी उसको अस्थायी रूप प्रदान किया था और यही आईने दहसाला जो थी इसको टोडरमल बंदोबस्त कहा जाता है, ठीक है। और इस प्रणाली का स्थायी प्रणेता की बात करेंगे तो कौन थे प्रणेता, वो थे टोडरमल, ठीक है, और इसी कारण इसे टोडरमल बंदोबस्त कहा जाता है। तो आपका आंसर इसमें क्या हो जाएगा, सी पार्ट हो जाएगा। कब से स्टार्ट हुआ, 1580 से। अगला प्रश्न देखते हैं तो भारत के सबसे पुराने ज्ञात मध्य पाषाण पाषाणकालीन स्थल क्या है, ठीक है। देखिए ये जो allahabad high court का पेपर जो है ये एनटीए के द्वारा करवाया जा रहा है और इसके अगर हम देखा जाए पिछले इसके पहले इसके पहले जितने भी पेपर हुए हैं वो सब हाई कोर्ट खुद करवा करवाता था। तो उसमें क्या था कि थोड़ा पेपर उस तरीके से पैटर्न जो दो अभी सॉल्व पेपर देखा गया तो उसमें उन्नीस, अट्ठारह, सत्रह और ले, से लेकर चौदह तक का जो पेपर आया हुआ है वो लगभग थोड़ा इजी और उस तरीके से देखा ही गया। अगर नहीं देखें तो प्लेलिस्ट जो है वहाँ से आप देख लेंगे तो आपको एक मोटा मोटा आइडिया हो जाएगा कि इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया था। लेकिन इस बार एनटीए के द्वारा करवाया जा रहा है जो कि एक पूरा पैटर्न चेंज किया है इसने, क्योंकि स्टेनोग्राफर का पेपर हुआ है और ड्राइवर का, तो उसमें क्या है कि इसने जो है क्वेश्चन थोड़ा सा डीप में पूछा है, थोड़ा सा हार्ड पूछा है, ठीक है, इसे सिंपल नहीं पूछा है। तो इस तरीके से पैटर्न कुछ चेंज किया गया है जिसको आपको ध्यान में रखकर जो उस तरीके से पढ़ाई करनी है, ठीक है। चलिए अब इसमें अगर हम देखें तो भारत के सबसे पुराने ज्ञात मध्य पाषाणकालीन स्थल कौन से हैं, तो अगर इसमें हम देखेंगे तो इसमें सराय नाहर राय है, ठीक है, सराय नाहर राय और मदहा महदहा, ये दोनों जो हैं सबसे पुराने मध्यपाषाण काल स्थल हैं। तो आपका आंसर इसमें बी पार्ट हो जाएगा, ए और सी, ठीक है। इनके बारे में थोड़ा जान ले तो गंगा द्रोणी की मध्य पाषाणकालीन प्रतिलिपियाँ मुख्यतः इसलिए आकर्षण का केंद्र बन गई क्योंकि यहाँ अब तक ढाई दर्जन से ऐसे स्थलों का विवरण मिला है जहाँ ढेर सारे कंकाल अवशेष भली भांति दफन पाए गए हैं, ठीक है। प्रतापगढ़ जिले में ये पड़ता है सराय नहर, प्रतापगढ़ जिला उत्तर प्रदेश, तो यहाँ पर ये सराय नहर जो है पड़ता है। और महदहा जो है दो महत्वपूर्ण स्थल है जो कि यहीं पर पड़ता है, ठीक है। जो अगर इसमें हम बात करें तो सराय नाहर की रेडियो कार्बन तिथि अगर देखी गई तो आठ हज़ार ईसा पूर्व आठ हज़ार तीन सौ पंचानवे पाई गई, ठीक है। और यह यह मानने का कोई कारण नहीं है कि महदहा उसके बाद का होगा, ठीक है। ये दोनों स्थल भारत के सबसे पुराने ज्ञात मध्य पाषाणकालीन स्थल हैं। ये पहले ऐसे स्थल है जहाँ पर स्तंभ गर्त पाए गए हैं। अगला प्रश्न, हाल ही में आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना की आ, कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? ठीक है, देखिए करंट अफेयर्स क्वेश्चन और हिस्ट्री को जोड़ के पूछा गया, तो इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इस तरीके से अधिकतर क्वेश्चन आते हैं। तो देखिए इसका आंसर क्या होगा, तो अगर हाल ही में अगर हम बात करेंगे इसमें, तो देखिए इसमें अगर राइट आंसर की बात करेंगे तो हो जाएगा बी पार्ट। ठीक है, पचहत्तरवीं जो है वर्षगांठ मनाई गई है आज़ाद हिंद सरकार की। अब कब मनाई गई है ये भी याद रखिए, 21 अक्टूबर 2018 को जो है पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई। ठीक है, और इसके अगर हम बात करेंगे तो 21 अक्टूबर दो सॉरी 21 अक्टूबर 1943 यानी कि 1943 को जो है ये आज़ाद हिंद सरकार सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में जो है सिंगापुर में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के नेतृत्व में आज़ाद हिंद सरकार का गठन किया गया था और इसकी 2021 में अठहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई, 2022 में उन्यासीवीं वर्षगांठ मनाई गई। तो इस तरीके से याद रखिएगा, आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो किस राजपूत शासक ने जिज मुहम्मद शाही की रचना की है? ठीक है, अब जिज मोहम्मद शाही की रचना किस राजपूत शासक के द्वारा किया गया है? तो यह किया गया था सवाई राजा जय सिंह के द्वारा। आंसर बी पार्ट इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, इन्हें सवाई राजा जय सिंह द्वितीय भी कहा जाता है और ये सोलह सौ इक्यासी से लेकर सोलह सौ सत्रह सौ तैंतालीस तक तो जो है ये रहे थे और एक विख्यात राजनेता थे, कानून निर्माता और सुधारक थे। ठीक है, परंतु आ, सबसे अधिक वह विद्वान प्रेमी के रूप में जो है सॉरी विज्ञान प्रेमी के रूप में प्रसिद्ध हुए थे। इन्होंने जो है जयपुर शहर की स्थापना की, जिसको पिंक सिटी के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो जयपुर जो है जयपुर इस समय वर्तमान में राजस्थान की राजधानी है, तो इसकी स्थापना इन्होंने ही किया था। और अगर हम इसमें बात करें तो इन्होंने जो है उसे विज्ञान और कला का केंद्र भी बनाया और इन्होंने सारणियों का एक सेट तैयार किया जिससे लोगों को खगोल शास्त्र संबंधी पर्यवेक्षण करने में सहायता मिले और इसका ही नाम जो है इन्होंने जिज मोहम्मद शाही रखा था। ठीक है, और इन्होंने यू, यूक्लिड की रेखागणित के तत्व का अनुवाद भी संस्कृत में करवाया था। तो आपका आंसर इसमें बी पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसने कहा कि भारतीय मनुष्यों की अत्यंत पतित और निकृष्ट नस्ल है? ये किसके द्वारा कहा गया वाक्य है? तो ये कहा गया था चार्ल्स ग्रांट के द्वारा। आंसर D पार्ट हो जाएगा। ये जो है अगर हम इसमें बात करते हैं तो ये अंग्रेज़ जो थे ये भारतीयों को बहुत तुच्छ समझते थे और वह जो है भारतीयों को किसी ओहदे के काबिल नहीं समझते थे। इसलिए चार्ल्स ग्रांट जो था ये भारतीय जनता की निंदा करते हुए इसने ये कहा था कि मनुष्यों के अत्यंत पतित और निकृष्ट नस्ल है जिसमें नैतिक जिम्मेदारी की भावना जो है नाम मात्र रह गई है और जो अपने दुर्गुणों के कारण विपन्नता में धंसी हुई है। इसी तरह कॉर्नवालिस का भी विश्वास रहा था कि हिंदुस्तान का हर निवासी जो है भ्रष्ट है। तो आंसर आपका इसमें D पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें तो सन उन्नीस सौ अड़तीस में राष्ट्रीय योजना समिति को नियुक्त किया, किसको नियुक्त किया गया था यह बताना।
तो इसमें अगर हम देखेंगे तो उन्नीस सौ अड़तीस में सुभाष चंद्र बोस को नियुक्त किया गया था उन्नीस सौ अड़तीस में, ठीक है। और आंसर आपका इसमें क्या हो जाएगा, बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके माध्यम से कांग्रेस सरकारों ने जो है योजना के विकास में हाथ बटाने के प्रयास किए और इसकी स्थापना जो है जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में की गई थी। याद रखिएगा इतना, ये काफ़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न अगर हम देखें इसमें तो देखिए किस देश के साथ भारतीय स्थलीय एवं जलीय सीमा नहीं लगती है इनमें से, ठीक है। यानी कौन सा देश है जिसमें जिसके साथ भारत की स्थलीय सीमा और जलीय सीमा नहीं लगती है? तो पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार। अगर हम इसमें देखें तो जो श्रीलंका है, श्रीलंका, ठीक है, इसके साथ ना स्थलीय सीमा लगती है और पाकिस्तान, बांग्लादेश, म्यांमार के साथ भारत की स्थलीय और समुद्री दोनों सीमा लगती है। जबकि अगर हम देखेंगे श्रीलंका के साथ तो स्थलीय सीमा नहीं लगती है, सिर्फ और सिर्फ समुद्री सीमा से जुड़ी है, ठीक है। तो आपका आंसर इसमें बी पार्ट हो जाएगा। और सबसे ज़्यादा अगर देखा जाए स्थलीय सीमा तो सीमा रेखा अंतर्राष्ट्रीय तो वो बांग्लादेश के साथ है, लगभग चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की जो है बांग्लादेश टच करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम इसमें देखते हैं तो भाभर किस क्षेत्र को कहा जाता है? भाभर, ठीक है, भाभर पूछा गया है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? भाभर, देखिए भाभर की अगर हम बात करेंगे तो जहाँ विलुप्त नदियाँ पुनः प्रकट हो जाती हैं उन्हें भाभर कहा जाता है उस क्षेत्र को। तो इसमें राइट आंसर तो आपका बी हो जाएगा। अब ये जो है हिमालय की अगर शिवालिक की श्रेणियों में तलहटी में तलहटी में अगर हम देखें तो जहाँ नदियाँ पर्वतीय क्षेत्र को छोड़कर जो है और मैदानी क्षेत्रों में प्रवेश करती हैं, वो जो है क्या होता है, अगर मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती हैं और एक जो है संकीर्ण पेटी में कंकड़ पत्थर मिश्रित निक्षेप को लेकर आती हैं और वहाँ पे नदियाँ क्या जाती हैं, अंतर्ध्यान हो जाती हैं और इसी ढलुआ क्षेत्र को जो है भाभर कहा जाता है, ठीक है। यानी कि बेसिकली अगर हम बात करें तो पर्वत के नीचे का जो मैदान भाग होता है, जब पर्वत से नदी उतरती है मैदानी भागों में तो वहाँ पे अपना जो पर्वत से कंकड़ पत्थर ये सब बटोर के लाती हैं बालू टाइप का, तो उसको छोड़ती हैं तो उस उस क्षेत्र को क्या कहते हैं, भाभर कहते हैं, ठीक है। भाभर के दक्षिण में तराई प्रदेश होता है जहाँ विलुप्त नदियाँ पुनः प्रकट हो जाती हैं। तो आपका आंसर इसमें बी पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न को सुमेलित करना है इनमें से वन्य जीव अभ्यारण्य है और राज्य है, ठीक है। अब इसमें बताना गर्म पानी वन्य जीव अभ्यारण्य, कंचनजंघा वन्य जीव अभ्यारण्य, किन्नरसानी वन्य जीव अभ्यारण्य और डाम्फा वन्य जीव अभ्यारण्य, ये सब कहाँ कहाँ है? तो देखिए गर्म पानी की अगर हम बात करेंगे तो ये वन्य जीव अभ्यारण्य असम में है, ठीक है। और कंचनजंघा वन्य जीव अभ्यारण्य जो है ये सिक्किम में पड़ेगा, तो ये डी हो जाएगा दूसरा का। और किन्नरसानी जीव अभ्यारण्य जो है ये पड़ता है तेलंगाना में, इसका बी हो जाएगा। और डाम्फा वन्य जीव अभ्यारण्य जो है ये मिजोरम में है, तो इसका ये हो जाएगा। तो इस तरीके से ये चीज़ें भी पूछी जाती हैं जिसको आपको याद रखना जरूरी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कर्नाटक की कोलार खान से सोना निकाला जाता है और यह खान जो है किस चट्टान पर स्थित है, यह बताना है, ठीक है।
इसका राइट आंसर क्या होगा? तो भारत में कर्नाटक राज्य जो है स्थित कोलार खान है, वहाँ से जहाँ से सोनो, सोना निकाला जाता है, यह जो है धारवाड़ की चट्टानों पर स्थित है, जो कि ये पार्ट में दिया गया है, ये पार्ट राइट हो जाएगा। ठीक है, धारवाड़ चट्टान से सोना, लोहा, मैग्नीज, तांबा, सीसा, अभ्रक आदि सभी चीज़ें यहाँ से प्राप्त होती हैं। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ए पार्ट सही हो जाएगा। ठीक है, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सिक्स जो है किसको जोड़ता है, किस शहर को जोड़ता है? जो नेशनल हाईवे सिक्स है वो उसके बारे में बताना है। तो नेशनल हाईवे सिक्स जो है राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सिक्स है जो है कोलकाता को, कोलकाता एवं हाजिरा को जोड़ता है। तो आपका आंसर इसमें क्या हो जाएगा? बी पार्ट हो जाएगा, कोलकाता हाजिरा। ठीक है, भूमध्य रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा तीनों इनमें से किस एक महाद्वीप से गुजरती हैं इनमें से? यानी कि जो तीनों रेखाएं हैं भूमध्य, कर्क और मकर, ठीक है, ये पृथ्वी है, बीच वाली रेखा भूमध्य हो गई, इसके इधर उत्तर वाली रेखा ये क्या होगी, कर्क होगी, और इधर वाली रेखा मकर हो गई। तो तीनों रेखाएं जो है किस एक महाद्वीप से होकर गुजरती हैं, तो उस महाद्वीप का नाम है अफ्रीका महाद्वीप। ठीक है, अफ्रीका महाद्वीप जो है वो क्या है, यहाँ से तीनों रेखाएं गुजरती हैं, तो आपका आंसर D हो जाएगा। ठीक है, कर्क रेखा सिर्फ भारत से होकर, कर्क रेखा जो है भारत से जो रेखा गुजरती है उसको कर्क रेखा कहते हैं, और आपका आंसर इसमें जो हो जाएगा वो D पार्ट राइट हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। नवंबर 2018 में तमिलनाडु में किस चक्रवातीय तूफान के चलते हाई अलर्ट जारी किया गया था? यानी कि नवंबर 2018 में जो तूफान आया था तो तमिलनाडु में हाई अलर्ट जो जारी किया गया था वो कौन, उस चक्रवात का नाम क्या रखा गया था? तो उसका नाम रखा था गाजा चक्रवात। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? बी ए पार्ट हो जाएगा, गाजा चक्रवात। गाजा नामक तूफान के द्वारा तमिलनाडु व पुदुचेरी में तबाही मचा दी थी और इसी तूफान के कारण तमिलनाडु में हाई अलर्ट जारी किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, गिफन, गिफन यानी कि निम्न स्तरीय तथा घटिया माल पर विचार करते समय हमें यह ज्ञात होता है कि घटिया वस्तुओं के लिए अन्य आय की मांग लोच होती है, किस पर ज्ञात होता है ये बताना है। तो देखिए घटिया वस्तुओं के लिए आय की लोच जो होती है वो ऋणात्मक होती है, तो आपका आंसर इसमें बी पार्ट राइट हो जाएगा। ठीक है, सिडबी, सिडबी का मुख्यालय कहाँ पर है? सिडबी का मुख्यालय की अगर हम बात करेंगे तो यह लखनऊ में पड़ता है, आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा। सिडबी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म होता है स्मॉल, स्मॉल इंडस्ट्रीज, ठीक है, small industries, small industries development, development, development bank of India, ठीक है, bank of India, bank of India, small industry development bank of India इसका फुल फॉर्म होता है। और इसने अपना कार्य जो है दो अप्रैल 1990, ठीक है, दो अप्रैल 1990 से करना शुरू कर दिया था। मुख्यालय इसका लखनऊ में बनाया गया और इसकी अधिकृत क्षमता जो है पूंजी वो 250 करोड़ रुपए है, जिसे एक हज़ार रुपये तथा एक हज़ार रुपये और बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, तो इसमें आपका आंसर बी पार्ट हो जाएगा, ये याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बैंकिंग क्षेत्र में सुधार के लिए कौन सी कमेटी जो है गठित की गई थी? यानी कि बैंकिंग क्षेत्र के सुधार से संबंधित कौन सी इसमें से कमेटी है, समिति है जो संबंधित है? तो इसमें अगर हम देखेंगे तो वो है नरसिम्हा समिति। आंसर इसका सी पार्ट राइट हो जाएगा, ठीक है। नरसिम्हा समिति का गठन किया गया था जो कि बैंकिंग क्षेत्र के सुधार हेतु संबंधित था। इस समिति को बैंकिंग सेक्टर रिफॉर्म कमेटी के नाम से भी जाना जाता है। और इस समिति ने जो है अपनी रिपोर्ट कब प्रस्तुत की तो उन्नीस सौ अट्ठानवे में जो है सरकार को सौंप दी थी, ठीक है। तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका सी पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नांकित में से कौन सा एक भूमंडलीकरण का जो है अस्त्र नहीं है, इनमें से ये बताना, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा? देखिए इसके अगर हम आंसर की बात करेंगे तो इसका आंसर हो जाएगा डी पार्ट, ठीक है। आयात लाइसेंस को समाप्त करना यह भूमंडलीकरण का अस्त्र नहीं होता। बाकी इसमें सार्वजनिक क्षेत्र की इक्विटी का विनिवेश, विदेशी प्रौद्योगिकी के मुक्त प्रवाह की अनुमति, आयात शुल्क में कमी करना, यह सब भूमंडलीकरण का अस्त्र होता है, ठीक है। अगर हम बात करें तो उन्नीस सौ इक्यानवे में 1991 में भारतीय अर्थव्यवस्था में आर्थिक उदारीकरण तथा बाजार पर आधारित आर्थिक विकास के एक नए चरण की शुरुआत हुई। उदारीकरण की दिशा में अनेक कदम उठाए गए, जैसे कि औद्योगिक लाइसेंस में व्यापक रूप से कमी की गई, आरक्षित क्षेत्र में भारी कमी की गई, बजटरी सहायता की समाप्ति की गई, विनिवेश आदि सब सारी चीज़ें की गई, ठीक है। तो आपका आंसर इसमें डी पार्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो स्टैगफ्लेशन क्या होता है? स्टैगफ्लेशन ये अर्थशास्त्र से संबंधित है, ये होता है, इसका अर्थ अगर हम बात करें तो मुद्रास्फीति के साथ मंदी को स्टैगफ्लेशन कहा जाता है। ये एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें मुद्रा स्फीति तथा मंदी दोनों की स्थिति क्या होती है, साथ साथ बनी रहती है। और इस स्थिति में जो होता है अर्थव्यवस्था जो होती है वो दोनों ही उच्च स्फीति तथा उच्च बेरोजगारी से ग्रस्त रहती है, ठीक है। तो आपका आंसर बी पार्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, तो भारतीय संविधान सभा की जो है पहली बैठक कब हुई थी? तो भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक जो हुई थी वो 9 दिसंबर 1946 को हुआ था। आंसर इसका जो होगा वो क्या हो जाएगा, ए पार्ट राइट हो जाएगा, ठीक है। तो आपका आंसर ए पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान सभा के प्रारूप समिति के जो है अध्यक्ष कौन थे? प्रारूप समिति के अध्यक्ष की अगर हम बात करेंगे तो वो थे doctor Bhimrao Ambedkar. Answer C part right हो जाएगा, ठीक है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है? तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में अगर हम देखें तो आर्थिक स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है, बाकी विचार की स्वतंत्रता, विश्वास की स्वतंत्रता, धार्मिक स्वतंत्रता, सारे का वर्णन किया गया है, ठीक है। तो आपका आंसर इसमें क्या हो जाएगा, सी पार्ट राइट हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 का संबंध किससे है? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 के संबंध की बात करेंगे तो धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार से संबंधित है, जो कि ये सी पार्ट में दिया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए क्या आवश्यक नहीं है इनमें से? तो देखिए राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार के लिए अगर हम देखेंगे तो देखिए वो अगर हम बात करें तो वो 35 वर्ष का आयु हो, ये है आवश्यक है, ठीक है।
सांसद चुने जाने योग्य हो और भारत का नागरिक हो, ये भी तीनों आवश्यक हैं। लेकिन इसमें जो लिखा हुआ पढ़ा लिखा हो ये आवश्यक नहीं है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी पार्ट हो जाएगा, क्योंकि इसमें पूछा गया क्या आवश्यक नहीं है, ठीक है। अगर हम बात करें तो अनुच्छेद अट्ठावन में राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए अर्हताओं का जो है उल्लेख किया गया है संविधान के अनुच्छेद अट्ठावन में, ये भी याद रखिएगा। तो ये हो गया जीएस के पोर्शन। अब देखेंगे हिंदी के पोर्शन की। हिंदी के पोर्शन के पहले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो दिए गए पद्यांश दिया गया है, यानी कविता दी गई है, इसको पढ़ के जो है हमें उत्तर देना है, ठीक है। अब देखें अगर हम इसमें कविता देखें तो देखिए इसमें आ, आ, मैंने देखा एक बड़ा बरगद का पेड़ खड़ा है, उसके नीचे कुछ छोटे छोटे पौधे असंतुष्ट और रुष्ट देखकर मुझको यूँ बोले, हम भी कितने बदकिस्मत हैं, जो खतरों का नहीं सामना करते वो कैसे ऊपर को उठ सकते हैं। इसी बड़े की छाया ने ही हमको बौना बना रखा है, हम बड़े दुखी हैं। ये हो गया कविता दिया गया है पद्यांश। अब इसी से को पढ़ के जो है इसका उत्तर देना था। अब इसमें देखिए क्या है कि काव्यांश का उचित शीर्षक क्या है, जो दिया गया है ऊपर पद्यांश उसका उचित शीर्षक बताना है, क्या होगा। तो अगर आप कविता जब पढ़ रहे हैं तो आपको इसमें उचित जो शीर्षक मिलता है वो है बौने पौधे के बारे में बातें कही गई हैं, तो इसका शीर्षक बन सकता है बी पार्ट बौने पौधे, ठीक है। काव्यांश में बरगद का पेड़ किसका प्रतीक है? बरगद का पेड़ की अगर हम बात करेंगे तो एक ये बड़े वृक्ष का प्रतीक है, यानी कि बरगद का पेड़ बड़ा होता है तो इसमें से अगर देखें दीर्घायु वृक्ष का ये प्रतीक होता है, तो आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। छोटे छोटे पौधे क्या चाहते हैं, इसमें से अगर हम देखेंगे तो आंसर की बात करेंगे तो छोटे छोटे पौधे कहते हैं कि हमें अपनी चुनौतियाँ स्वीकार करनी चाहिए वो भी स्वयं। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? सी पार्ट हो जाएगा, हमें अपनी चुनौती स्वयं स्वीकार करना चाहिए, आंसर सी पार्ट हो जाएगा। नन्हे पौधे बरगद से असंतुष्ट क्यों हैं? नन्हे पौधे बरगद से इसलिए असंतुष्ट हैं क्योंकि वह बरगद की छाया को अपने विकास में बाधक मानते हैं, ठीक है। तो आपका आंसर सी पार्ट हो जाएगा। बौना बना रखा, इसमें कौन सा अलंकार है, ठीक है। ये जो लाइन लिखी हुई थी तो इसमें अगर हम अलंकार की बात करें तो यहाँ पे वर्ण बा और ना जो दो वर्ड है ये बार बार आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। बा बा और ना ना, तो यहाँ पे अनुप्रास अलंकार हो जाएगा, ठीक है। जहाँ वर्णों की आवृत्ति बार बार हो तो वो क्या हो जाता है, वो अनुप्रास अलंकार के अंतर्गत आ जाता है, ठीक है। कान पकड़ना का अर्थ क्या होता है? कान पकड़ना का अर्थ होता है प्रतिज्ञा करना, ठीक है। क्या प्रतिज्ञा करना, आंसर ए पर राइट हो जाएगा। गुरुमुखी किस भाषा की लिपि है? गुरुमुखी अगर हम देखेंगे तो पंजाबी भाषा की लिपि होती है, आंसर ए पार्ट हो जाएगा। वक्र का विलोम क्या होता है? वक्र का विलोम होता है रिजु, ठीक है, रिजु। आंसर क्या हो जाएगा? ए पार्ट हो जाएगा। वक्र का विलोम रिज होता है। ह्रास का विलोम वृद्धि, विशिष्ट का शिष्ट, भद्र का अभद्र। नेक्स्ट है, संदेश नहीं मैं यहाँ स्वर्ग का लाया, इस धरती को ही स्वर्ग बनाने आया। उपयुक्त पंक्ति किसकी रचना है, ठीक है। ये जो पंक्तियाँ लिखी गई हैं यह पंक्ति जो है किसकी रचना है यह बताना है। तो ये जो पंक्ति है ये साकेत नामक पुस्तक से लिया गया है, जिसके रचयिता कौन है? मैथिली शरण गुप्त हैं। तो आंसर इसका डी हो पार्ट हो जाएगा, ठीक है।
शोषक का विपरीतार्थक शब्द बताना है। शोषक का विपरीतार्थक यानी कि विलोम बताना है। शोषक का विलोम पोषक होगा, बी पार्ट भी इसका राइट हो जाएगा। जो पुरुष कविता की रचना करता है उसको क्या कहते हैं? तो जो पुरुष कविता की रचना लिखता है, कविता लिखता है उसे कवि, एवं जो महिला कविता लिखती है उसे कवयित्री कहा जाता है। तो पुरुष की बात करेंगे तो ए पार्ट हो जाएगा, महिला की बात करते हैं तो बी पार्ट हो जाता है, ठीक है। आंसर इसमें ए पार्ट सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो दूसरे की हत्या करता हो उसको क्या कहेंगे? तो जो दूसरों की हत्या करता हो उसको हत्यारा कहा जाता है, ठीक है। राम पढ़ता है, ये किस प्रकार का वाक्य है? राम पढ़ता है, अगर इसमें देखेंगे तो इसमें ये एक सरल वाक्य लिखा हुआ है, आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। सरल वाक्य की अगर हम बात करेंगे तो जिसमें केवल एक उद्देश्य होता है और एक ही कर्ता होता है उसको सरल वाक्य कहते हैं। यहाँ पर उद्देश्य क्या है? पढ़ना है, और कर्ता क्या है? राम है। तो इस तरीके से यह सरल हो जाएगा। हिंदी के प्रचार में आज भी बड़े बड़े संकट हैं, इस वाक्य को शुद्ध करना है। यहाँ पे कहाँ पर गलतियाँ की गई है? तो बड़े बड़े जो संकट हैं इसके स्थान पर बड़ी बड़ी बाधाएं लिखनी चाहिए थी, ठीक है। बड़ी बड़ी बाधाएं हैं, आंसर सी पार्ट इसमें हो जाएगा, ठीक है। बड़े बड़े संकट नहीं होता। लाल पीला होना, इसका अर्थ क्या होता है? लाल पीला होने का अर्थ होता है क्रोध करना, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? D पार्ट हो जाएगा, ठीक है। एक इसका और मुहावरा होता है आग बबूला होना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो निर्गुण भक्ति धारा का संत कवि कौन है? निर्गुण भक्ति की धारा का संत कवि की अगर हम बात करेंगे तो वो थे कबीर, ठीक है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। और जबकि इसमें जो तुलसी, सूर और मीरा दिए गए हैं ये सगुण भक्ति धारा से संबंधित हैं। मैं का बहुवचन क्या होता है? मैं का बहुवचन बताना है। मैं का बहुवचन हम होता है, ज़्यादातर ये बिहार के क्षेत्र में बोला जाता है हम, ठीक है। तो आपका आंसर इसमें D पार्ट हो जाएगा। उज्ज्वल का संधि विच्छेद बताना है। उज्ज्वल का संधि विच्छेद क्या होता है? तो उत प्लस ज्वल होता है, जो कि D पार्ट में राइट पार्ट लिखा हुआ है, ठीक है। निम्न में से सही उत्तर का चयन विकल्पों में से करें। सत प्लस मार्ग, इसको मिला के क्या बनेगा? तो सत प्लस मार्ग को मिलाएंगे तो सन्मार्ग बनेगा, जो कि बी पार्ट में दिया गया है। त्रिदेव में कौन सा समास है? तो त्रिदेव में समास की अगर हम बात करेंगे तो इसमें क्या है? द्विगु समास है, ठीक है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। तीन देवताओं का समूह जिसे सामाजिक पद में प्रथम पद संख्यावाची हो जाए और अंतिम पद संज्ञा हो उसे द्विगु समास के अंतर्गत आएगा। त्रिदेव में इसलिए तीन देवताओं का समूह इसका विग्रह करते हैं तो तीन संख्या आ गई, संख्यावाची हो गई, इसलिए ये द्विगु समास के अंतर्गत आएगा, ठीक है। संगीतज्ञ में कौन सा समास है? संगीतज्ञ में अगर हम बात करेंगे तो यहाँ तत्पुरुष समास है, आंसर D पार्ट राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकाल का पर्यायवाची क्या होता है? अकाल का पर्यायवाची की बात करेंगे तो दुर्भिक्ष होता है, ठीक है। पर्यायवाची माने सेम, तो अकाल का पर्यायवाची दुर्भिक्ष होता है। अगला क्वेश्चन है, खल का पर्यायवाची क्या होता है? तो खल का पर्यायवाची की बात करेंगे तो खल का नीच भी होता है, खल का दुष्ट भी होता है, खल का पाजी भी होता है, तीनों होता है। तो आंसर D पार्ट हो जाएगा ये सभी, ठीक है। इनमें से किस शब्द का विलोम जो है आगम है? किस शब्द का विलोम आगम होता है? तो सुगम का विलोम क्या होता है? आगम होता है, आंसर बी पार्ट हो जाएगा। अवनी का विलोम शब्द बताना है, अवनी का विलोम अंबर होता है, आंसर सी पार्ट इसका राइट हो जाएगा, ठीक है।
तो ये था ओवरऑल वीडियो जिसको हम लोगों ने डिस्कस किया। वीडियो फटाफट लाइक कर दीजिए, अगर लाइक नहीं किया है तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि नया वीडियो अपलोड हो तो आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिल जाए, और साथ में शेयर करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, नमस्कार।